हेलो एवरीवन, इस वीडियो में छत्तीसगढ़ बीएड एवं डीएलएड प्रवेश 2021-22 की ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया के बारे में डिटेल से जानकारी दी गई है। ऑनलाइन काउंसलिंग फॉर्म कैसे भरें, इसकी स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी इस वीडियो में दी गई है, जिसमें डिस्कस किया गया है रजिस्ट्रेशन, पेमेंट, कॉलेज का चयन कैसे करें। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। एस सी द्वारा 5 अक्टूबर को नोटिफिकेशन जारी कर ऑनलाइन आवंटन कार्यक्रम की विस्तृत सूचना दी गई है। इसमें आप देख सकते हो, यहाँ पे इम्पोर्टेंट डेट बीएड और डीएलएड के लिए कब होगी इसकी जानकारी दी गई है। इसको मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ। इस वीडियो में जानेंगे ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया क्या है, आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना होगा बीएड एवं डीएलएड प्रवेश के लिए। आप ऑनलाइन पंजीयन कहीं से भी कर सकते हो अपनी सुविधा अनुसार, घर पर, साइबर कैफे, इंटरनेट पार्लर, कहीं से भी आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप। पहले स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको लिंक एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगी। यह एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट है। जब काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी। इस वेबसाइट में आप उस लिंक को ओपन कर सकते हो या सीधे इस दिए हुए लिंक में जाकर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। इस वेबसाइट में जाओगे तो आपको राइट हैंड साइड में बीएड पाठ्यक्रम के लिए अप्लाई का बटन मिलेगा। यदि आप डीएलएड के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको डीएलएड पाठ्यक्रम में अप्लाई के बटन पर क्लिक करना है। जब आप अप्लाई बटन पर क्लिक करोगे तो न्यू होम पेज ओपन होगा। उस होम पेज में कई सारी जानकारी दी रहेगी, जिसमें कॉलेज की लिस्ट, कॉलेज की फीस, काउंसलिंग प्रक्रिया, सारी जानकारी आपको उस वेब पेज में मिल जाएगी। सभी जानकारियों का अच्छे से अवलोकन कर लेना है आपको। दाहिने भाग में आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जब क्लिक करोगे तो नियम व शर्तें वहाँ पे ओपन होगा, उसको आपको पढ़ना है और आगे बढ़ना है। अगले स्क्रीन पर स्थायी राज्य चुने। अगले स्क्रीन पर आपको राज्य चुनना है जहाँ का आप स्थायी निवासी हो, उस राज्य को आपको सेलेक्ट करना है। स्थायी राज्य सिलेक्शन करने के बाद न्यू पेज ओपन होगा, जहाँ पे आपको मोबाइल नंबर टैब पर आपको अपना नंबर इंटर करके वेरीफाई करना है। आप जिस नंबर को डालोगे उस नंबर पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को ओटीपी बॉक्स में भरकर आप अपना नंबर वेरीफाई कर सकते हो। इसके बाद नंबर वेरीफाई करने के बाद प्री बीएड परीक्षा 2021 का रोल नंबर, यदि डीएलएड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो प्री डीएलएड परीक्षा 2021 का रोल नंबर, उसका डेट ऑफ बर्थ एवं उसके नीचे अपना पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड आप इस टाइप से बना सकते हो, मिनिमम सिक्स डिजिट का होना चाहिए और उसमें से मिनिमम एक अंक शामिल होना चाहिए। इस टाइप से आप अपना पासवर्ड बना सकते हो। इतना करने के बाद जब आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो नेक्स्ट स्क्रीन ओपन होगा। नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको अपना लॉगिन आईडी नंबर दिखाई देगा। उस लॉगिन आईडी को आपको सुरक्षित नोट कर लेना है। आप इसका प्रिंट आउट लेके रख सकते हो। इस प्रकार यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी मिल जाएगा। उसके बाद लॉगिन टैब पर क्लिक करना है।
लॉगिन टैब पर क्लिक करोगे तो न्यू स्क्रीन ओपन होगा। वहाँ पे आप अपना लॉगिन आईडी और आपके द्वारा जो पासवर्ड बनाया गया था और वहाँ पे जो कैप्चा कोड रहेगा उसको भरकर आप लॉगिन कर सकते हो। जब लॉगिन करोगे तो न्यू पेज ओपन होगा जिसमें नियम और शर्तें दिया रहेगा, उसको आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको अपना डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, उस डैशबोर्ड में सारी जानकारी आपको फिलअप करना रहेगा। तो इस प्रकार ये फर्स्ट स्टेप है, इसमें आपको अपना न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, मोबाइल नंबर वेरीफाइड करना है, roll number, date of birth, password डाल के आप अपना लॉगिन आईडी क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद है सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप में आपको व्यक्तिगत जानकारी तथा शैक्षिक अर्हता की जानकारी भरनी है। शैक्षणिक अर्हता की जानकारी में स्नातक की जानकारी प्रविष्ट करना है, लेकिन यदि अभ्यर्थी ने दो वर्षीय स्नातक उपाधि प्राप्त की है या जिनकी पात्रता स्नातकोत्तर परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर बनती है तो उन्हें स्नातकोत्तर परीक्षा की जानकारी प्रविष्ट करना होगा। आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हो, बीएड, डीएड, जिस शैक्षणिक अर्हता के बेस में आपने अप्लाई किया है उसकी जानकारी आपको वहाँ पे देनी होगी। प्राप्तांक की जानकारी आपको सावधानीपूर्वक वहाँ पे भरना है, क्योंकि दस्तावेज सत्यापन के समय प्राप्तांक में भिन्नता पाई जाती है तो आपकी उम्मीदवारी निरस्त कर दी जाएगी। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। संवर्ग में फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन, दिव्यांग अभ्यर्थी को संवर्ग संबंधी प्रमाण पत्र की सॉफ्ट कॉपी अपलोड करना होगा। थर्ड स्टेप है, इसमें आपको पेमेंट करना है। काउंसलिंग सीट आवंटन में प्रक्रिया में शामिल होने के लिए सभी वर्ग के लिए काउंसलिंग शुल्क है साढ़े तीन सौ रुपये है। साढ़े तीन सौ रुपये आपको पे करना होगा। आप ऑनलाइन कर सकते हो एसबीआई की पेमेंट के माध्यम से या किसी भी बैंक के खाते से भरी जा सकती है। पेमेंट हो जाने के बाद पुनः होम पेज पर एप्लीकेंट लॉगिन पर आपको क्लिक करना रहेगा। जब आप लॉगिन पे क्लिक करोगे फिर आप वहाँ पे अपना कॉलेज, जिस कॉलेज में आप सिलेक्शन लेना चाहते हो उसकी की वरीयता वहाँ पे दे सकते हो। विकल्प आपको वहाँ पे कॉलेज का विकल्प भरना होगा। आपको सेलेक्ट टैब में जाके आप कॉलेज सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे आप जितने चाहे उतने संस्थाओं को विकल्प में दे सकते हो, किसी भी प्रकार की यहाँ पे लिमिटेशन नहीं है। शासकीय एवं अनुदान प्राप्त महाविद्यालय में केवल छत्तीसगढ़ के निवासियों के लिए ही सीट रहेगा। प्राइवेट संस्था में यह बाध्यता नहीं है। प्राइवेट संस्था में सीजी और सीजी के बाहर दोनों वाले एडमिशन ले सकते हैं। आपको अपनी पसंद से कॉलेज की सारी प्रेफरेंस देने के बाद सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट में जब क्लिक करोगे तो आपके द्वारा चुने हुए संस्थाओं की सूची दिखाई देगी। आपने जिस क्रम में संस्थान को चयनित किया है उसी क्रम में सीट आवंटन किया जाएगा। यदि आप अपने विकल्प में चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए आपको fill up modify choice tab में जाना होगा। यहाँ से जाके आप अपने कॉलेज के प्रेफरेंसेस में चेंज कर सकते हो और उसके बाद वापस आपको दोबारा सेव कर देना है। नेक्स्ट स्टेप फोर, जब आप कॉलेज का चयन कर लोगे तो उसके बाद नेक्स्ट स्क्रीन पर आपको print application and option form करके बटन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जब क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसमें आपका फ़ोटो, आपके द्वारा भरी गई सभी जानकारी एवं विकल्प रहेंगे। इसका प्रिंट आउट लेना अनिवार्य है। फॉर्म का आपको प्रिंट प्रिंट आउट लेना पड़ेगा। प्रिंट आउट लेने के पश्चात भी यदि आपको लगता है कि विकल्प के क्रम में बदलाव करना है तो आप यह बदलाव कर सकते हो। यह बदलाव आप तब तक कर सकते हो जब तक आपने लॉक नहीं किया है। एक बार यदि आप लॉक कर दोगे तो उसके बाद आप किसी भी प्रकार से अपने विकल्प में चेंज नहीं कर सकते। लेकिन एप्लीकेशन फॉर्म को लॉक करने से पहले आप जितने बार चाहे अपने विकल्प के क्रम में बदलाव कर सकते हो। यदि आप अपने विकल्प के क्रम में बदलाव करते हो तो पुराना वाला जो फॉर्म है वो स्वमेव निरस्त हो जाएगा और नया फॉर्म में सिर्फ वर्जन नंबर वहाँ पे चेंज हो जाएगा। वर्जन नंबर जो है एप्लीकेशन फॉर्म के प्रथम पृष्ठ के ऊपर बीच में दिया रहेगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट तक आप जितने बार चाहे अपने विकल्प बदल सकते हो। लास्ट डेट के बाद विकल्प बदलने की अनुमति आपको नहीं रहेगी। तो इस प्रकार से आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, कॉलेज का सिलेक्शन कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे सीट आवंटन कैसे होगी, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे कराना है, चयनित अभ्यर्थियों का महाविद्यालय में प्रवेश की प्रक्रिया कैसे है, इसकी जानकारी नेक्स्ट वीडियो में दी जाएगी। Thank you for watching this video. Please subscribe and share.